सबसे स्लिमिस्ट और इंडिया का सबसे लाइटिस्ट 5G स्मार्टफॉन बनके आ चुका है उसके लावा भी काफी सारे फीचेस आपको मिलते हैं और प्राइस ओपीनियन वीडियो के एंड में जाहिए सब आपको पता चल जाएगा फटावट से पिल एंबॉक्स करते हैं अरब ने बना दी जोड़ी बैक केस लगा हुआ है और डेफिनिटली बहुत ज्यादा स्लिम लग रहा है इसके तरफ बाद में आते हैं उसी के साथ कुछ कागजात है 33 वाट का अपको टर्बो चार्जर उन्होंने बॉक्स में दे दिया है तैंक्फॉली आज कल यह बताना यह आपको 6.79 mm की तिकनेस पर मिलता है और 155 ग्राम का है हमने जब हमारा वेट टेस्ट किया तो 157 था मतलब ज्यादा फर्क नहीं था और डेफिनिटली दोस्तों हाथ में होल करने पर यह बहुत ही लाइट वेट और बहुत ज्यादा स्लिम लगता है I mean literally जब आप इसको य प्लास्टिक से थोड़ा उसको बेटर बोल सकते तो नहीं यहाँ पर थोड़ा डिफरेंट मटेरियल का इस्तेमाल किया है तो इसका जो ग्रिप है वह मुझे हाँ पर काफी अच्छा लगाए बादेवे फिजल और की बात करें तो नीचे आपको सिम ट्रे आप सिफ दो सिम काड़ी लगा सकते हैं साथ में टाइप सी पोर्ट माइकोल एक पहला स्पीकर यहाँ पर मिलता है दूसरा स्पीकर आपको यह पीस में थैंक्फॉली डूल स्टेरियो स्पीकर डॉल्बी एट्मोस को आपको सपोर्ट मिलता है राइट में पावा बटन ऊपर वोल्यूम इसे हो जाता है तो यह थोड़े से बागे बाकी फास्ट है है अच्छा है जब आप मल्टी टस्किंग करते हैं टाइपिंग अगरा करते हैं तो वह एक्स्पीरियंस भी आपको अच्छा मिलेगा यह वाला मेरे पास ग्रे है यह वाला ग्रीन है और हां आई-पी 52 आपको र स्क्रीन साइब करेंगे फोन इतना बड़ा नहीं लगता है यहां पर यह एक पी ओलेड वाली डिस्प्ले जहां पर फुल एजडी प्लस रेजलूशन है साथ में आपको सेंटर पंचोल मिलता है चिन भी बहुत कम है स्क्रीन टू बोडी रिश्य आपको काफी अच्छा दे प्राइस सेग्मेंट में यह आपको 144 हर्ट की हाई यह रिफ्रेशिट देता है लिटरली जबा फोन यूज करेंगे स्वाइप करोगे वह फील होता है बहुत ही फास्ट परफॉर्म करता है और 360 हर्ट का आपको टच सैंप्लिंग रेट भी दिया है उतना इनी ब्राइटने का पहला फोन बन जाता है जो इस चिपसेट के साथ आया है और स्नाप्रेगन 778G से यह स्लाइट बेटर है दो पार्स में मैं आपको बताता हूँ CPU की बात करें तो यहां पर यह 2.5 GHz पर क्लॉक है 778G 2.4 GHz पर था GPU की बात करें तो यह 20% उन्हों ने उसको बूस्ट कर दिया है बाकी सब कुछ सेम है सेम CPU की आपको कोर्स मिलते सेम आपको GPU मिलता है और सेम बैटरी एफिशिंसी है 6NM वाली लेकिन Android स्कोर में थोड़ा फरक आया हमने जब टेस्ट किया तो स्कोर्स थोड़े ज्यादा थे जब हमने स्नाप्रेगन 778G से कंपेर किया उतना ही नहीं परफॉर्मेंस भी दोस्त अधर जो बॉक्स में हमने उसको चार्ज भी किया था 0-100 परसंट आजए घंटे में यह 50 परसंट होता है 45 मिनिट्स में 70 परसंट एगंटा लगता इसको फुल चार्ज होने में अब बैटरी किपैसिटी ऑविसली कम है क्योंकि फोन इतना स्लिम कर दिया ना इससे बैटरी चोटी हो चुकिए लेकिन प्रेक्टिकली हमने इसको टेस्ट किया आपको बताते हैं साड़े साथ मज़े शाम के हमने इसको यूटूब पर विडियो लगाया लूप में डाल दिया और फुल बैटनेस थी 144 पी ओन था और वहां पर धाइगंटा में ने कंटिमिसली है और साथ में चिपसेट भी बैटरी एफिशेंट है 6NM वाली है पी ओलेड वाले डिस्पे यह सब कॉम्बिनेशन में आपको मिला कर बोल रहा हूं मुझे रिजल्ट ठीक लगे मतलब ऑन अवरेज अगर आप 10 गंडा भी वीडियो देख लेते तो यह फोन उतना चलेगा बट कंटिनूसली कोई नहीं देखता है तो मुझे लगता है कि अगर आप मिक्स्ट यूस करते हैं शोशल मेडिया ब्राउजिंग वीडियो वगरा देखते हैं तो एक दिन चल जाएगा लेकिन अगर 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 हैवी यूजर है तो डेफिनिटली आपको दि मोटरला का खुद का आपको exclusive features भी उन्होंने यहाँ पर दे दिया है और साथे साथ इसमें उन्होंने थोड़े bloatwares दिया है मुझे जौश यहाँ पर दिखाई दिया मतलब एक एप तो मुझे मिला है जो अकसर मोटरला नहीं करता है बट उन्होंने किया है और मैं request करता तो better होगा however आप उनको निकाल सकते है कोई जबर्दस्ती नहीं और आपको 2 साल तक updates वो लोग देंगे Android 13, Android 14 आपको इसमें मिलेगा और 3 साल security patches जो मुझे अच्छा लगा और उमीद करते हैं कि वो उस पर खरे होतरे तो बहुत ही अच्छा होगा साथ में LPDDR5 RAM support और UMCP storage का support जो आप उसको UFS 2.1 या 2.2 के equivalent बोल सकते जहां पर आपको उन्होंने extra RAM boost भी दिया है 2GB तक अगर आप चाहो वर्चुली वाप कर सकते बट यहां पर डे टू रिलाफ के जो टास्क होते है एप open close multitasking यह बहुत फास्ट है मुझे अभी तक जितना भी मैंने use क्या उसमें सब्सक्राइब कर दिया तो वह बहुत है अब आप सोचते यह मीमो होता है क्या है जो अक्सर मोटरला की फोन्स में आता है आज में आपको practically समझाता हूँ मीमो का मतलब है multiple input multiple output और इसमें चार है चार यानि की चार separate antennas इसमें आपको मिलेगे simultaneously data stream में यह बहुत जादा help करता है हमने practically test के लिए एक जगा पर mid range एक जगा पर flagship लगाया बीच में मोटरला था same wifi पर 3 होते और same game एक time पर हमने start किया download पर और आप देखो कि literally मोटरला ज़ादा fast download करता है जिसलिए जो चार antennas से वो उसमें help करता है यह से wifi में नहीं यह 4G पर भी काम करता है इसमें 3 AC carrier regression उन्होंने दिया है बढ़ हमने जब चेक किया तो हमें 4G plus carrier regression नहीं दिखाए दिया हो सकता है मेरा Vodafone ने तो issue हो रहा है क्या बाता है अटल नो जीओ में आपको show करते और साथे साथ आपको 13 5G की bands भी दिया है तो वो भी चीज़ आपको अच्छी मिल जाती है सारे sensors का आपको support मिलता है wide 1, L1, camera 2 API और display पर आपको 10. multi touch का भी support मिलता है finally camera की बात करें तो पीछे आपको triple camera setup है 50 megapixel primary f1.8 aperture, code pixel technology, 4K max आप 30 episodes पे video shoot कर सकते है और आपको OIS भी मिलता है, very nice, उतना इनी portrait है, night mode है, slow motion और भी काफे सारे camera में उन्होंने features दिया है फिर एक 50 megapixel का ultra wide और ये first ever sensor है, जिसमें macro भी है, मतलब 50 megapixel macro तो 50 megapixel ultra wide, उसी में macro है, तो 50 megapixel के आप macro भी ले सकते हैं, वैसे हमने थोड़े photos लिया था, ultra wide photos काफी अच्छे है, dynamic range वगरा देखो, color shifting भी जादा नहीं, सब बढ़िया लगा, और 50 megapixel का macro भी हमने ले लिया, तो मैं इतना बड़ा fan नहीं है, अगर आप चाहो तो आप ले सक देखेंगे, मैं खुश हूँ, क्योंकि उन्होंने यहाँ पर कुछ काम किया है, मैं वही expect कर रहा था, क्योंकि एक mid range phone है, तो photos अच्छी होने चाहिए, तो यहाँ पर dynamic range देखेंगे, colors देखेंगे, bookie shots देखेंगे, sharpness देखेंगे, सब अच्छी लगी मुझे, और selfie देखत देखेंगे, तो यह भी अच्छी है, stabilization भी अच्छी है, dynamic range भी अच्छा है, और मुझे sharpness भी वीडियो के दौरान यहाँ पर काफी अच्छी लगी है, night में भी कुछ जगाओं पर काम किया गया है, अक्सर मैं मोटरला की phones में night में complaint करता हूँ, बढ़ यहाँ पर नहीं करू description में दिया हूँ, आपको जाके चेक करिए, और कमेंट में बताइए कि इसकी photos और वीडियोस आपको कैसे लेगे, आप प्राइस की बात करेंगे, तो यह 28,000 का है, 6GB RAM, 120GB storage, और 30,000 का है 8GB RAM, 120GB storage, bank offers दे रहें बोलो, 2000 और दोनों वेरियंट्स पर आपको off मिलेंगे, so for example, ज 26,000 तक जा सकता है, I mean 25-30,000 की रिंज पर ही मैं expect कर रहा था, और price वैसी ही लगी, क्योंकि chipset आपको अच्छी मिल जाती है, display price segment में बहुत अच्छा है, camera में improvements हुआ है, 2 साल software updates मिलेंगे, वैसे भी stock android है, वहाँ पर भी experience आपको अच्छा मिलेगा, और form vector काफी अच्छा है, battery भी, it could have been better, लेकिन जैसे कि मैंने का practically सबसे important होता है, capacity पे इतना हमें depend नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर apple की phones उठा लो, उनमें capacity कम होती है, लेकिन optimization देखो कि इतना अच्छा होता है, कुछ-कुछ android phones को भी पीचे चोड़ देता है, तो यहाँ पर optimization पर और practically में सोचना तो मुझे अच्छा लगा है, जितना भी मैंने अपनी टेस्ट किया, बाकि overall मुझे लगता है कि एक अच्छा package मोटोला की तरफ से और वो अच्छा काम करती है, हर category में आप देखो, तो definitely यह भी मुझे लगता है, मैं आपको recommend कर सकता हूँ, तो description में इसके सारी information दिया,